एक tennis player का अपने brother-in-law की फियांसे के साथ ही affair हो जाता है एक twist की वज़े से बहुत सारी complication हो जाती है Hello friends, आज मैं आपको match point या एक Hollywood movie explain करने वाला हूँ अगर आपको ये video अच्छा लगता है तो please like और comment ज़रूर कर दीजे बेना किसी दरीके explanation start करते है movie start होते ही हमारा main character जिसका नामे Chris यह हमसे बात करता है वो कहता है इस world में lucky होना बहुत important है लोग जादा luck पर बिलिव नहीं करते क्यों क्यों डरते है match के beach में एक point आता है जब ball net से ठकराता है उस वक एक तो आगे जा सकता है और आप जीच जाते हो या पीछे आ सकता है और आप हार जाते हो यह सारी चीजे luck पर depend करती है अब इसके बाद हमारी आगे की story start होती है Chris actual में बहुत ही successful tennis player था उसे अलग-अलग जगा पर टूर के लिए जाना पड़ता था very life उसे अच्छी नहीं लगी वो decide करता है कि अब वो tennis instructor बनेगा लंडन में आकर उसे जॉब मिल गया एक दिन उसे बहुती rich student मिला इसका नाम है Tom Tom और Chris में friendship हुई एक दिन जब बात कर रहे थे तो Tom कहता है मुझे ओपेरा देखना बहुत अच्छा लगता है पर उसके साथ कोई आए ऐसा कोई भी नहीं Chris ने कहा कि मुझे भी ओपेरा अच्छा लगता है इस बात पर इन दोनों की bonding हुई और एक ओपेरा देखने के लिए उसने Chris को invite कर लिया ये दोनों जब वहाँ पर पहुँझे तो Tom की पूरी फैमिली वहाँ थी उसकी मदर फादर और उसकी एक सिस्टर सिस्टर का नाम है क्लोई क्लोई को Chris फर्स टाइम देखते हुए बहुत ही अच्छा लगा अगली दिन जब Tom और Chris फोन पर बात कर रहे थे तो Tom गहता है मेरे सिस्टर को तुम अच्छे लगे उसने वीकेंड पर तुम्हें पैरेंट से मिलने के लिए बुलाया हुआ है क्रीस भी फिर चला गया तॉम और Chris टेनिस खेल रहे थे तो क्लोई भी इंटरस्टेड हो की क्रीस उसे खेलना सिखाता है इन्होंने बहुत सारी बाते की और एक दूसरे को जानने लग गए क्लोई को पता चला कि क्रीस बहुत ही फूर फैमिली से आता था उसने मेहनत करकर टेनिस में वो प्रोफेशनल ब्लेयर बन गया क्लोई को यह सब बाते बहुत अच्छी लगती है उसने फिर उसे एक आर्ट एक्ज़िविशन देखने के लिए बुलाया घर में क्रीस नोला को नोटिस करता है नोला उसे बहुत बहुत ही अट्रेक्टिव लगी डेबल टेनिस में नोला को कोई भी हरा नहीं रहा था क्रिस उसके साथ खेलता है उसे हरा देता है नोला भी उसके साथ flirt करने लगे कहती है तुम्हारा गेम बहुत ही agressive है क्रिस कहता है क्या कभी तुम्हें किसे ने कहा है तुम्हारी lives बहुत ही sensual है यही बाते जल रही थी तब यहाँ पर Tom पहुचा Tom Nola को Chris से introduce करवाता है कहता है कि मेरी fiancé है Nola actual में एक struggling actress थी Tom की mother को Nola का profession अच्छा नहीं लगता पर Tom Nola से बहुत प्यार करता है आज किल Chris के पास बहुत सारा time होता है क्योंकि उसके पास जादा students नहीं Chloe कोई बात बहुत अच्छी लगती है पर उख्रिस को help करना चाहती थी इसलिए अपने फादर से उसने बात की अगर उनके company में कोई position हो तो क्रिस ये ले सकता है फादर ने भी हागा तो क्लोई इसके लिए बहुत excited थी क्रिस को ज़रा awkward लगा उसने गा मुझे business के बारे में कुछ भी पता नहीं मैं शायद सही से कर नहीं पाऊंगा क्लोई कहती है सिर्फ तुम जा कर देखो स्लोली स्लोली सारा office तुम run करोगे आज जात क्रिस और क्लोई इन नोला और टॉम के साथ डिनर कर रहे थे क्रिस नोला के बारे में और भी जानना चाहता था उसके मूवी इसके बारे में उसने उसे पूछा नोला कहती है मुझे सिर्फ एक ही कमर्शल मिला था उसके बाद उसे जाता चांस ने मिलता आज कल वो सोच रही है उसे एक्टिंग का करियर छोड़ देना चाहिए इसके बाद हम देखते है क्रिस ने कलोई के फादर की हागा जॉब ले लिया है एक दिन ये दुनों हैंग आउट कर रहे थे क्रिस ने कलोई को सौंस की सीड़ी दी इनका प्लान था कि इसे सुनेंगे घर पर ही डिनर करेंगे एक ब्यूटिफुल सी इविनिंग्स पेंट करने वाले थे कलोई कहती है आज राद नोला और टॉम ने हमें डिनर के लिए बुलाया हुआ था उसने उसे मना कर दिया है ये बात सुनकर क्रिस कलोई से कहता है हमारी नाइट कभी भी हो सकती है हमें उनके साथ डिनर के लिए जाना चाहिए क्रिस कलेरली नोला में सबसे ज़ादा इंटरस्टेट था ये डिनर के लिए गए पर आज राद नोला इनके साथ नहीं गई उसका ओडिशन था तो इसके लिए नर्वस थी अगली दिन स्टेट से गुजरते हुए क्रिस नोला से मिला वो बहुत ही टेंशन में थी अब उसका ओडिशन है और वो डर रही है क्रिस ने फिर उसे साहरा दिया जहां बार ओडिशन था वो आपर उसके साथ गया ये ओडिशन नोला का सही नहीं जाता उसे calm down होने के लिए एक drink की जरुएत थी तो दोनों drink करने के लिए एक जगा पर आये इन दोनों की बातों से हमें पता चलता है नोला के फादर बजबन में उसे छोड़ कर चले गए थे उसे life में successful होना है इसलिए अक्रेंस बनना उसका ड्रीम था क्रिस नोला को उसके और टॉम के रिलेशन्शिप के बारे में पुछता है नोला कहती है हम दोने एक पार्टी में मिले थे टॉम को मैं बहुत अच्छी लगी तो हमेशा मुझे गिफ भेशता था मुझे उसने बहुत सारा अटेंशन दिया तुरंद फिर प्रपोस कर दिया नोला फ्रस्टेटेट थी टॉम की मदर को नोला अच्छी नहीं लगती तो नोला को बहुत बुरा लगता है क्रिस ने गा कि शायद उसे मैं भी अच्छा नहीं लगता नोला गयती कि ऐसा कुछ भी नहीं वो तो तुम्हारी और क्लोई की शादी हो इसके लिए रेडी हो रहे है एक्च्छल में क्लोई का एक बहुत ही घटया बॉर्फरेंट था उसके कंपेरिजन में तुम बहुत अच्छे हो बस अब इसके बाद कुछ गड़वर्ड मत करना क्रिस पूछता है कि कैसे है नोला ने कहा मेरे साथ अफेर करकर इसके बाद विकेंड के लिए इस सारे टॉम की फैमिली के साथ थै यही बर टॉम की मदर और नोला की बीच में जगड़ा हो जाता है नोला एक्ट्रेस है और इसी बात पर यह जगड़ा था इस जगड़े के बाद नोला बहुत ही जगड़ा डिस्टरब हो गई बाहर बारीश चल रही थी वैसे वो घर से बाहर निकल जाती है क्रिस ने सब देखा उसके पीछे वा आता है वो उसके पास आ गया नोला गहती है कि अच्छा एड़ा नहीं हम कुछ भी गलत कर सकते है इन्होंने फिर किस कर लिया यही पर इंटिमेट हो जाते है इस दिन के बाद नोला क्रिस को इग्नोर कर रही थी एक दिन बहले में क्रिस नोला से बात करता है नोला ने कहा हम दोनों किसी और के साथ इनवाल्ड है जो भी हुआ वो सिर्फ एक गलती थी इसके बाद क्रिस ने डारेक्ली क्लोई के साथ शादी कर ली एक ब्यूटिफुल सा घर देखने के लिए आये हुए थे क्रिस कहता है कि शायद हम इसे अफोर्ड नहीं कर सकते क्लोई कहती है मेरे फादर हमें हेल्प करेंगे इसके बाद थोड़े दिन गुजर गए क्रिस और टॉम जब टेनिस खेल रहे थे तब क्रिस को बता चला कि टॉम ने नोला को छोड़ दिया यह उसकी मदर की वज़े से था उसकी मदर चाहती है कि उसके एक दूर की कजन है उसके साथ ही उसके शादी हो क्रिस ने फिर नोला को कॉंटेक करने की कोशिश की पर उसे कही भी नहीं मिली आज कल क्रिस और क्लोई यह प्रेगनन होने की कोशिश कर रहे थे एक्चुल में Chloe को जल्दी से जल्दी प्रेगनन्ट होकर अपनी फैमिली स्टार्ट करनी थी Chris को यह सही नहीं लगता पर Chloe के लिए हो मान जाता है इसके बाद Tom और उसे एक कजन की शादी हुई एक दिन Chloe अपने फ्रेंड के साथ एक आर्ट गैलरी में आई हुई थी Chris को ऑफिस में याद आया कि उसे Chloe से मिलना था जब वो आर्ट गैलरी में जा रहा था तबी वो नोला से मिला नोला थोड़े दिन के लिए इस टाउन से चली गई थी पर अब वो वापस आ चुकी है Chris उसे बुछता है तुम कहा रहती हो क्या हम मिल सकते है नोला ने कहा कि तुम्हारी शादी हो चुकी है यह सब बातों का पॉइंट क्या है तब यहाँ पर Chloe आ गई Chloe नोला से हो कैसी है इसके बारे में बुछती है पर उसे बात करना ज़रा उक्वर्ट था इसी वज़े से यहाँ से हो चली गई क्रिस नोला से कहता है प्लीज मुझे तुम्हारा नमबर बता दो नोला भी सोच रही थी पर उसने बता दिया इसके बाद एक दिन यह दोनों डारेक्ली इंटिमेट हो गए हमेशा क्रिस नोला के घर पर आता था नोला की नेवर एक ओल्ड हुमन थी उसे भी हो जानने लग गया था एक दिन जब क्रिस और क्लोई यह टॉम के साथ डिनर कर रहे थे तब ही क्रिस का फ्रेंड उसे मिलता है उसने का एक स्टीट पर मैंने तुम्हें चलते होए देखा था मैं तुम्हें आवाज लगा रहा था यह जो स्टीट थी यह नोला के घर के पास ही है क्रिस फिर गहता है क्यों मैं नहीं था तुम्हें कुछ गलत फहमी होई पर उसका फ्रेंड बहुत ही फिर्म था क्लोई इस बात को जादा सेरिसली लेती नहीं इस वज़े से क्रिस को कोई भी प्रॉलम नहीं आया अब बहुत सारे दीन हो जुके और नोला और क्रिस अब भी मिल रहे थे क्रिस ने नोला से कहा था क्यों अपने मैरेज में खुश नहीं वो क्लोई को छोड़ देगा पर अब तक उसने नहीं छोड़ा क्लोई को इनके बार में पता भी नहीं तो नोला क्रिस वर बहुत ही चेट गई थी क्रिस कहता है मैं जल से जल बता दूँगा वो फिर तीन दिनों के लिए पूरी फैमिली के साथ एक विकेंड पर गया यही पर नोला का उसे कॉल आता है वो बहुत ही डिस्टाव थी वो चाती थी क्रिस अभी के अभी उसे मिले यहाँ पर क्रिस ने काम का बहाना बनाने की कोशिश की पर क्लोई मांगती नहीं क्रिस को यही रूखने पढ़ने वाला था रात में नोला ने फिर से क्रिस को कॉल किया वो गहती है कि मैं pregnant हूँ, उसे उसकी जरूरत है, क्रिस फिर अगले दिन उसे मिल लेता है, ये careful नहीं थे, इसी वज़े से वो pregnant हुई, नोला ने उसे समझाया कि हमारे लिए और एक चांस है, तुम क्लोई को डिवास दे दो, और हम दोनों हमारी new life स्टार्ट करेंगे, इसके कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं, उसने उसे गले लगा लिया, अपने एक सिन में, क्रिस अपने एक फ्रेंड के साथ बात कर रहा था, जो भी उसके लाइफ में चल रहा है, इस सब कुछ उसने उसे बता दिया, वो कहता है, नोला के साथ उसकी जो भी marriage है, इसे वो इस तरीके अब क्रीस ने नोला को अवाइड करने के लिए का कि एक मन के लिए हम सारी फैमिली वैकेशन पर जा रहे हैं हम जब वापस आएंगे तो मैं क्लोई को सब कुछ चीज़े बता दूंगा पर अल्रेडी वैकेशन कैंसल हो चुका था एक दिन जब क्लोई के फादर इने मिलने के आये हुए थे तो क्रीस को एक बड़ा सा प्रोमोशन दे दिया जाता है नोला ने क्रीस को कॉल करने का बहुत ट्राय किया पर वो इग्नोर कर रहा था एक दिन वो चेक करने के लिए क्रीस के आफिस के बाहर आ गई क्रीस को बाहर आता देख वो बहुत ज़ादा गुस्सा ह जाती है, इन दोनों में बहुत बड़ी फाइट हुई, क्रिस कहता है कि हम जल्दी आ गए थे, आज मैं तुम्हें कॉल करनी वाला था, नोला कहती है अगर तुम तुम तुम्हारी वाइब से बात नहीं कर सकते हैं, तुम मैं ही उसे सब कुछ बता दूंगी, अब क्रिस तो क्लोई की एक जीज क्रिस के बैग में थी, उसने बैग खोली, पर क्रिस जल्दी से उसे बैग ले लेता है, उसमें गन थी, तो कहता है, कल हम दोनों एक प्लेट देखने के लिए चलते हैं, प्लोई फिर एक साइड़े हो की, अगली दिन क्रिस ने नोला को कॉल लाग ग करता है उसने का कि हमारी केबल चल नहीं रही मैं देखना चाहता हूं कि आपकी चल रही है घर में आने के बाद क्रिस ने गन को रेडी किया इस ओड अधलता है घर की सारी चीजे तहसने इस ओल्डूमन की जेलर ही उसने लें ले ली ताकि पुलिस को लगे कि कोई यहां चोरी करने के लिए आये हुआ था वह उसने ओलिए को मार डाला क्रीज दोन नहीं कुलता और थोड़ी तर में उला कर पर आई वह भल दिखने के लिए आ गया पर वैसे ही क्लोई के साथ प्लेग दिखने के लिए आ गया क्राइम से इनवर पुलिस बोचे उन्हें लगा कि रॉबरी थी अगली दिन न्यूसपेपर में क्लोई को इसके बार में पता जलता है सारी फैमिली को नोला के लिए बहुत बुरा लगा था क्रिस फिर एक दिन पर हम देख सकते हैं कि उसकी रिंग शोर बरी गिरी कई क्रिस पुलिस से मिलने के लिए आया पुलिस उसे पुछते हैं तुमारे और नोला के विश में क्या रिलेशन्शिप थी क्रिस कहता है वो मेरी ब्रदर इनलौ की फियांसे थी हम दोनों में कुछ भी नहीं था पुल से बहुत प्यार करता हो वो सिर्फ एक मेरी गलती थी पर इसका मतलब यह नहीं कि मैंने नोला का मर्डर किया है अगर आप इसकी करना चाहते हो प्लीज बहुत ही डिस्कृट कीजिएगा आपके इस डाउट की वजए से मेरी पूरी जिन्दगी खराब हो सकती है प्लीज इसके बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए क्रीस के जाने के बाद पूलीस ने इसके बारे में डिस्कस किया एक को लगता है कि शायद क्रिस गिल्टी है पर दूसरे को लगता है कि ड्रग्स के रिलेटर क्राइम था रात में क्रिस को नोला उसके सामने दिख रही थी नोला कहती है मेरे साथ यह सब करकर तुम जी कैसे सकते हो क्रिस ने कहा कि अगर मैं गिल्ट के साथ जी हूँ तो जी नहीं पाऊंगा मुझे लाइफ में आगे बढ़ना पड़ेगा तब भी क्रिस को वो ओल लेड़ी भी उसके सामने दिखने लग गई थी वो कहती है कि मेरी क्या गल्दी थी तुमने मुझे क्यू मारा क्रिस कहता है म सारी केस को फिगर आउट कर लिया था उसे लगता है कि 100% क्रिस ने क्राइम किया है दूसरा डिटेक्टि उसे कहता है कि उस ओल लेड़ी की रिंग एक ड्रग एडिक के पास हमें मिली उसे हमने अरेश्ट कर लिया है क्रिस ने कुछ भी नहीं किया था हमने प्रिवेसली दे लाइफ में चांस बहुत ही जादा इंपोर्टन्ट है अगर यह चांस नहीं होता तो आज वो बच नहीं पाता उसने जो भी किया वो बहुत ही गलत किया पर इस गिल्ड के साथ उसे पूरी लाइफ में जीना पड़ेगा इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आप अपने आपका खेल रखिया